Hello YouTube family, good evening. शाम का समय है और आज मैंने सोचा कि आप सबके साथ मैं अपना Evening Routine शेयर करती हूँ। दो घंटे पहले मैंने ड्रेस धुली थी तेजस की, तो वो सूख गई है, तो वो मैं लेने आई हूँ। एक दो कपड़े और थे वो नहीं सूखे हैं, उनको ऐसे ही मैं छोड़ दे रही हूँ, सूख जाएंगे तब मैं ले जाऊँगी। कुछ आज आप सबके साथ मैं टिप्स शेयर करने वाली हूँ। इन छोटी-छोटी टिप्स से आपका घर जो है साफ़ सुथरा रहेगा और आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि इस वक्त मेरे पास टाइम था तो मैं यहाँ पर कर रही हूँ अपने जो टीवी है उसको मतलब कि डस्टिंग कर रही हूँ, क्योंकि मैं वीक में एक दो बार ऐसा कर लेती हूँ, क्योंकि एकदम परफेक्ट तो नहीं है कि कभी मैं मॉर्निंग में कर लेती हूँ, कभी मैं इवनिंग में कर लेती हूँ। जैसे मेरे पास टाइम की सेविंग होती है वैसा ही मैं काम करती हूँ। ये नहीं है कि मुझे मॉर्निंग में ही करना है, मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा काम हो जाता है जिस दिन, तो उस दिन ये काम मैं नहीं करती हूँ। ये छोटी-छोटी आदतें अगर आप अपने में इंक्लूड कर लो ना तो आपका घर एकदम सही रहेगा, परफेक्ट रहेगा। तो कूलर रखा था, कूलर पे भी डस्ट बहुत हो जाती है, तो मैंने सोचा कि इसको डस्टिंग कर लेती हूँ। छोटे-छोटे काम ये ज़रूर कर लेती हूँ। और डस्टिंग करने के बाद आप सभी जानते हो कि फ़र्श पे जो होता है डस्ट बहुत हो जाती है, पता नहीं चलता मगर वो पैर में लगती है। तो मैंने सोचा कि चलो भाई रूम और किचन को भी क्लीन कर लेती हूँ। किचन की डस्टिंग तो मैं अक्सर करती रहती हूँ, बीच-बीच में जब भी मुझे टाइम मिलता है ना तब मैं करती रहती हूँ। इससे हमारी किचन भी क्लीन रहती है। किसी ने मुझसे पूछा था कि आप क्या टिप अपनाते हो जिससे आपका घर जो है साफ़ सुथरा रहता है, तो देख लीजिए कि ये टिप मैं फॉलो करती हूँ, आप भी कर सकते हो। तो बस इस तरह से करूँगी। बहुत ज़्यादा डस्ट हो गई थी क्योंकि मैंने कर्टन भी जो है डस्टिंग की थी, अलमीरा भी की थी, साथ में जो है कूलर और अदर चीज़ें होती हैं उनको भी किया था। परफेक्ट करने का तरीका यही है कि बीच में जब भी आपको टाइम मिले ना तो छोटे-छोटे काम घर के कर देने चाहिए। कभी आपको टाइम मिले तो फ्रिज साफ़ कर लीजिए। इसके बाद मैं शाम को आ गई हूँ किचन में और दूध और चाय मैंने चढ़ा दी है। आप देख सकते हो इसके बिना हमारे यहाँ काम नहीं चलता है। तो फटाफट मैंने चाय दे दी है हस्बैंड को और यहाँ पर मैं बना रही हूँ डिनर और ब्रंच यानी शाम का नाश्ता। दोनों एक साथ ही बनाऊँगी क्योंकि ये टाइम सेविंग का भी काम है और फटाफट बन भी जाएगा, इससे सबका नाश्ता भी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने बेसन लिया है और बेसन में मैंने नमक, मिर्चा, हल्दी और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च कलर के लिए बस डाली है और इसको अच्छी तरह से मैं फेंटूँगी। आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। जी हाँ, मैं पकौड़ियाँ बनाने जा रही हूँ और सिंपल सी बना रही हूँ पकौड़ी, और इतनी बढ़िया बनेंगी। थोड़ी देर मैं इसको फेंट के अच्छी तरह से रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। एक टिप आपको बताती हूँ, अगर आपको बहुत ही स्पंची पकौड़ी चाहिए तो इसमें दो चम्मच दही डाल दीजिएगा। तो मैंने थोड़ी देर इसको रेस्ट करने दिया है और अब मैं पकौड़ियों को निकालूंगी। तो देखिए मैं स्पून से निकालती हूँ, आप देखिए मैं हाथ से बहुत कम पकौड़ियाँ निकालती हूँ और एकदम परफेक्ट स्पंची पकौड़ी बनती है। क्योंकि मेरे हाथ में जब कुछ बेसन लग जाता है तो उसी हाथ से मैं जब पकौड़ियाँ निकालती हूँ, मतलब कलछुल से, तो वो मेरे कलछुल में भरता है तो अच्छा नहीं लगता, मुझे बहुत अनटाइडी सा लगता है। तो मैं स्पून से ही कचौड़ियाँ निकालती हूँ। टिप आप देख सकते हो किस तरह से निकाल रही हूँ। ये दिखाती हूँ कि ये देखिए किस तरह से मैं इस तरह से डालती हूँ और देखिए एकदम गोल गोल परफेक्ट बन रही है ना पकौड़ी, और एकदम स्पंची बन रही है। इसमें मैंने दो चम्मच दही डाला है, जिससे हमारी जो पकौड़ियों का बेसन है ना वो थोड़ा सा फॉर्मेट हो गया है। और ये देखिए कितनी परफेक्ट पकौड़ियाँ निकली हैं, एकदम देखिए छोटी छोटी सी बढ़िया सी स्पंची पकौड़ियाँ निकली हैं। चलिए ब्रेकफास्ट मतलब सॉरी नाश्ता शाम का देती हूँ ब्रंच। तो तेजस के लिए मैंने नाश्ता निकाल लिया है, सॉस के साथ मैं उसको पकौड़ियाँ दे दूँगी। जैसा टाइम होता है, जैसा मेरा मन होता है वैसा ही काम करती हूँ। ये नहीं है कि आज मुझे यही काम करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। कभी-कभी कुछ चीज़ों में जो हमें रूल फॉलो करने पड़ते हैं और कुछ चीज़ों में नहीं करने पड़ते। जब आप काम को एंजॉय करके करोगे तो आपको काम काम नहीं लगेगा।
तो ये मैं तेजस को दे के आती हूँ। चलिए देखते हैं तेजस कर भी क्या रहे हैं।
तो मैं तेजस को देख रही थी तो तेजस इसी वाले रूम में थे यहाँ पर। तो ये देखिए शैतानी कर रहे हैं और मैंने उनको पकौड़ियाँ दे दी हैं। ये देखिए उनकी शैतानियाँ तो कम होनी नहीं है। तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं डिनर। और डिनर हमारा तैयार हो गया है। आप समझ गए होंगे कि आज मैंने डिनर में क्या बनाया है। किसका ये फेवरेट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कढ़ी और चावल, इसका तड़का मैंने लगा दिया है और इसकी रेसिपी मैंने बहुत पहले शेयर कर दी थी जिस तरह से मैं बनाती हूँ। और जो कपड़े बचे थे सूखने के लिए वो मैं आ गई हूँ छत पे लेने, क्योंकि सूख गए थे और रात का समय भी था, तो मैंने सोचा कि चलो ले लेते हैं। और आ गई हूँ मैं यहाँ पर डिनर निकालने, क्योंकि डिनर बहुत ज़रूरी है निकालना, क्योंकि आप समझ सकते हो डिनर का टाइम था। तो डिनर ये है हमारा कढ़ी चावल। किस किस को कढ़ी चावल पसंद है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो I hope आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के।